पूरा देश पर जो सबसे बड़ा खत्र है जिस पर जी निउस हमेशा से ही देश रित में जिसमुतने को उठा आता रहा है उसकी बात करें द्राबू ने कश्मीर मसले को राजनितिक नहीं सामाजिक समस्या बताया था बहुत गोर से सुनिये राजनितिक नहीं सामाजिक समस्या आज हम आपको द्राबू का वो बयान भी सुनाएंगे और उस बयान का मतलब क्या है वो भी बताएंगे जिसे पीडीपी जान पूच कर अपनी राजने तक दुकानदारी चमकाने के लिए दर्शकों से अंदेखा कर रही है जमु कश्मीर सरकार में कल तक हसीब ड्राबू वित्तमंत्री थे आज सीय महबूबा मुफ्ती ने उन्हें सच कहने की सजा दे दी पहले वो बयान सुनिये जिसके खिलाफ पीडीपी के विदायक द्राबू पर आक्शन हो गया अब समझ ये ज्राबू की कहने का मतलब क्या था ज्राबू कहना चाहते थे कि कश्मीर की समस्या को जान बूच कर पैदा किया गया है कश्मीर में शान्ती के लिए किसी अलगाव वादी से बाचीत करने की जरूरत नहीं है पाकिस्तान को भी बीच में लाने की जरूरत नहीं है कश्मीर इस देश का अभिन अंग है यहाँ जो भी अशान्ती है उसे सामाजिक मानते हुए हमें ही दूर करना है लेकिन महबूबा को ज्राबू की ये राश्रु भगती पसंद नहीं आए क्योंकि PDP की पार्टी लाइन में कश्मीर एक राश्मितिक समस्या है खुद महबूबा मुफ्ती कई बार घाटी में आमान के लिए पाकिस्तान से बाचीत की जरूरत बता चुकी है अब अगर महबूबा मुफ्ती कश्मीर को सामाजिक समस्या मान कर कदम आगे बढ़ाएं तो क्या होगा वो भी सुगए अलगाब वादियों को पाकिस्तान में बैठे आतंक के आकाउट से पैसे लेकर जमु कश्मीर के युवाओं को पत्थर बाजी के लिए उकसाने की छूट नहीं मिलेगी कश्मीर के युवा आतंक के रास्ते पर नहीं भटते पढ़ेंगे, लिखेंगे, रोजगार मिलेगा, उनका भविश्य सुद लेगा आज भी अनंतनाग में एंकाउंटर हुआ, कश्मीर के रहने वाले तीन आतंकी मुट बेड में मारे गए जिसके बाद से इलाके में तनाव है, बाजार बंध है, ट्रेंज सेवाई रोग दी गई है घाटी में आतंकीों के लिए ऐसा करने की जूट क्यूं है, महबूबा ऐसा करने वालों के खलाफ एक्शन क्यूं नहीं लेगी, क्या इसलिए किस से उनके पार्टी की राज़ितिक दुकान बंध हो जाएगी घाटी को सुलगाय रखने की अलगाववादियों की सोच का बरदाफाश हो जाएगा